डे ट्वेंटी वन हेलो नमस्ते, राम राम एवरीवन। आप लोग कैसे हैं? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज जो है मैं टॉपिक पे बात करूँगी स्किन केयर, हेयर केयर। मैं सोच रही थी एक ऐसा टॉपिक है जिस पे हर इंसान चाहता है कि मैं कुछ बताऊँ घरेलू नुस्खे जो है, क्योंकि मुझे बहुत सारे मैसेज आ रहे हैं कि मैम आपने पहले भी एक वीडियो बनाई थी और एक प्लीज़ वीडियो बनाइए जहाँ पर आप हेयर केयर जो हमारी है उसे केयर कैसे करें, हमारी स्किन कैसे करें। तो आज मैं उसके बारे में बताऊँ। आज जो मैं स्किन केयर और हेयर केयर के बारे में बताऊंगी उसका मेन इंग्रेडिएंट जो है वो हमारे किचन में आसानी से मिल जाता है, सबके घर में रहता है, वो है दही। जी हाँ, दही एक ऐसी चीज़ है जो हर किसी के घर में रहती है और दही के फ़ायदे बहुत हैं। इतनी गुनी है दही जिसके बारे में जितना कहा जाए उतना कम, चाहे वो हमारी स्किन के लिए हो, हेयर के लिए हो, चाहे हमारी इनर बॉडी के लिए हो, आउटर के लिए हो, बहुत फ़ायदे। आप सब लोग भी जानते ही हैं दही के बहुत सारे फ़ायदे हैं। ताज़ी दही के जितने फ़ायदे हैं बासी दही के भी अलग लाभ हैं। ऐसा नहीं है कि हम ताज़ी दही खाएंगे तो बासी जो है नुकसान दे जाएगी। बासी से हम लोग जो है छाछ बना सकते हैं, कढ़ी बना सकते हैं, यानी उसको फेंकने का कोई गुंजाइश ही नहीं। ये लॉकडाउन में ना हमें घर की जितनी भी चीज़ें हैं, जितने भी हमारे मसाले हैं, जितनी भी हमारी आयुर्वेदिक पुरानी चीज़ें थी जो हमारी दादी नानी के ज़माने में हुआ करती थी, हम वापस से वहीं पर लौट आए हैं। यानी हमारे पास जो घर में सब कुछ किचन में मौजूद रहता है, बहुत सारे लोग उन्हें आज भी आजमाते हैं। इवन मैं भी बहुत आजमाती हूँ, मुझे भी जो है घरेलू नुस्खे बहुत पसंद है और मैं हंड्रेड परसेंट ट्राई करती हूँ मेरी स्किन पे वही सब अप्लाई करूँ, बाहर के प्रोडक्ट कम से कम, क्योंकि शूट के कारण मेरे फेस पे बहुत ज़्यादा मेकअप लग जाता है और उसके बाद स्किन को डैमेज बहुत होती है। तो मैं भी हंड्रेड परसेंट ट्राई करती हूँ मैं घरेलू नुस्खे ही ज़्यादा से ज़्यादा। जैसे कि आप सभी जानते हैं, आज मैं दही के बारे में बताऊंगी। तो दही बहुत लाभकारी है, चाहे वो खाने में हो, पीने में हो, कैसे भी हो। अगर आपको लू लग जाती है तो आपको क्या करना चाहिए, आपको दही का छाछ बना के पीना चाहिए ठंडा ठंडा, तो वो आपको जो लू लगती है उससे बचाव करता है। दही जो है हमेशा हमें ट्राई करना चाहिए कि दिन में ही खानी चाहिए, दिन में खाने से उसके बहुत लाभ होते हैं। अब प्रश्न ये आता है कि उसे रात में क्यों नहीं खाना चाहिए, ऐसी क्या वजह है जो हमें उसे रात में नहीं खा सकते? उसकी तासीर ठंडी रहती है जिसकी वजह से हमें उसे रात में नहीं खाना चाहिए। उसकी तासीर ठंडी होने की वजह से बहुत सारे लोगों को कफ की शिकायत हो जाती है, साथ ही जॉइंट्स पेन में भी प्रॉब्लम होती है। बहुत सारे लोग शिकायत करते हैं कि जॉइंट्स जो हैं उनके पेन कर रहे हैं, सर्दी हो गई है, कफ हो गया है, पित्त हो गया है। तो इसलिए कहा जाता है, हमारे आयुर्वेद में कहा गया है कि दही को ताज़ा खाना चाहिए और दिन में खाना चाहिए। और दिन में खाना खाने के बाद अगर उसमें छाछ में, यानी दही के छाछ में थोड़ा सा अजवाइन भून के और उसमें मिलाकर पिया जाए तो आपको गैस की तकलीफ कभी नहीं होती है।
दही हमेशा दिन में लेना चाहिए, ये बात सही है, लेकिन जैसे आजकल डाइट में बताते हैं कि शाम को भी आप जो है भोजन में ले सकते हैं, लेकिन वो कैसे, वो छः से सात के बीच में अगर आप अपना डिनर कर रहे हो तो बहुत अच्छी बात है। तो दही का जो आपको नुकसान होने वाला वो नहीं होगा और आपको लाभकारी रहेगी। बहुत सारी डाइटिशियन जो है वो रात में भी दही हमें सलाह देती हैं खाने की, लेकिन वो एक अलग तरह का जो है मील रहता है, उसमें क्या लेना है क्या लेना है वो डाइट के अकॉर्डिंग ही रहता है। तो हंड्रेड परसेंट लेकिन आपको ट्राई करना है कि आप दिन में ही लो, ताज़ी दही लो, तो आपको उसके बेनिफिट बहुत ज़्यादा। दही हमारे टीथ के लिए भी बहुत अच्छी रहती है। ये हमारे जो टीथ है, हमारे जो टूथ रहते हैं, इनको बहुत स्ट्रॉन्ग करती है, हमारी बोन्स को बहुत स्ट्रॉन्ग करती है। तो दही खाने से हमारी इनर जो रहती है, इनर बॉडी, वो बहुत अच्छी रहती है। अब बात करते हैं हम हमारी स्किन की, हमारे हेयर की, कि हम अपनी स्किन पे दही को कैसे यूज़ कर सकते हैं। अच्छा, हमारे लोग जो पूर्वज लोग थे ना, वो पहले से ही सब जानते थे, चाहे दही हो, चाहे कोई मसाले हो, चाहे दाल हो, सब्जी हो, सबके बारे में उन्हें पता रहता था कि हर एक चीज़ क्या बेनिफिट है और क्या हमारे लिए अच्छी रहेगी। तो वो लोग सब जितने भी सीज़न के फ्रूट आते थे, जितनी वेजेज आती थी, सबको खाते। तो मैं भी हमेशा यही सलाह देती हूँ कि जो सीज़न के फल रहते हैं, जो सब्जियाँ रहती हैं, उन्हें कभी भी मिस नहीं करना चाहिए, उन्हें हमेशा खाना चाहिए। तो अब मैं जो बात कर रही थी दही, दही पे आते हैं। दही को अगर आप एक चम्मच दही लेंगे और एक चम्मच बेसन, उसको अच्छे से फेंट लीजिए और उसको पूरे चेहरे पर अप्लाई कर दीजिए। पाँच मिनट बाद उसको हल्के ठंडे पानी से धो। आप जब कभी भी कोई भी पैक बनाते हो तो फेस के साथ साथ उसको नेक पे, यानी फ्रंट साइड में और बैक साइड में, और साथ साथ उसको काने पर आगे पीछे जरूर लगाइए, ताकि जब कभी भी आप बाहर जाएं तो आपके चेहरे के साथ साथ आपकी गर्दन, आपके कान भी चमके। इवन मैं तो कहूँगी आपको हाथ पर और एल्बो पे, यहाँ पर भी लगा। अगर आप ध्यान से देखोगे तो मेरी एल्बो स्किन से थोड़ा कम ब्लैक है, लेकिन ब्लैक नहीं है। और बहुत सारे लोगों की जो फेस रहता है बहुत क्लीन रहता है, नेक बहुत काली काली रहती है, उनके जो हैंड्स रहते हैं वो बहुत काले रहते हैं अकॉर्डिंग टू फेस। तो मैं ये नहीं कहती वो पूरा मैच हो जाएंगे, लेकिन अगर आप सब जगह अप्लाई करोगे तो फ़र्क आपको सामने से मालूम पड़ेगा। चलिए बात करते हैं हम दूसरे पैक के बारे में। एक चम्मच दही लेना है और संतरे के छिलके का पाउडर। अगर आप चाहें तो रेडीमेड जो है संतरे के छिलके का पाउडर ले सकते हैं, नहीं तो संतरे के कुछ छिलकों को आप सुखा दीजिए धूप में, उसके बाद उसे मिक्सी में पीस के एक पाउडर बना के डब्बी में रख लीजिए। और आपको जब कभी वो पैक लगाना है, एक चम्मच दही और आधा चम्मच संतरे के छिलके का पाउडर, उसको मिक्स करिए और उसको पूरे फेस पे जहाँ जहाँ आपको लगाना है वहाँ पर लगाकर उसे सूखने दीजिए पाँच से सात मिनट के लिए, और उसके बाद ठंडे पानी से धोइए। अगर आपको ऐसा लगता है आप ठंडे पानी से नहीं धो पा रहे हैं तो हल्का गुनगुना पानी से धोइए। मैं हमेशा यही सजेस्ट करती हूँ कि ठंडे पानी से ही फेस धोना चाहिए और हेयर को भी, वो अच्छा रहता है आपके लिए। दही और केला, ये भी एक बहुत अच्छा पैक है स्किन के लिए। एक चम्मच दही लेना है और वन फोर्थ जितना आपको बनाना है, यानी अगर छोटा इलायची केला है तो उसका आधा, लेकिन अगर बड़ा केला है तो यानी इतना जितना आपको उसमें मैश करके अच्छे से फेस पे, पूरे फेस पे और गर्दन पे जहाँ जहाँ लगाना चाहें वहाँ पर अच्छे से अप्लाई कर दीजिए और उसको 10 से 15 मिनट के लिए एकदम अच्छे से सूखने दीजिए। जब वो एकदम अच्छे से सूख जाए तब आपको उसको गुनगुने या ठंडे जैसे भी आप चाहें उस पानी से धो लीजिए। लेकिन मैं हमेशा से आपको बताती हूँ कि जब कभी भी आप फेस वॉश करके उसको सुखाते हैं तो ऐसे घस घस के घस घस के मत पोंछिए, उसको ऐसे टैप टैप करके, ऐसे टैप टैप करके ही आप उसे हमेशा पोंछिए, क्योंकि उससे क्या होता है आपकी स्किन पर रिंकल्स जो हैं वो देर से आते हैं, इतनी जल्दी नहीं आते। कभी-कभी ऐसा होता है बहुत कम एज में भी आपको रिंकल्स दिखने लगते हैं, तो उसका यही है। दही और ओट, शायद बहुत सारे लोगों ने ये सुना होगा कि ओट को हम खाते हैं क्योंकि उससे वजन कम होता है, लेकिन ओट को चेहरे पे लगाते हैं, बिल्कुल क्यों नहीं लगा सकते। ओट को आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं एज ए स्क्रब, ओट को पीस के भी लगा सकते हैं एज ए फेस पैक। तो करना क्या है, ओट को आधा चम्मच ओट और आधा एक चम्मच दही उसको मिक्स करके और चेहरे पे घसना है आपको हल्के हल्के हाथों से, तो वो आपको स्क्रब का काम करेगा। और अगर आप चाहें तो उसमें शहद भी मिला सकते हैं आधा चम्मच इतना। और अगर उसका पैक बनाना है तो ओट को आपको पीस लेना है, उसमें आधा चम्मच शहद, थोड़ा सा ऑलिव ऑयल और थोड़ा सा चुटकी भर उसमें हल्दी मिलाइए और उसको फेस पर लगाकर छोड़ दीजिए और फिर आठ से दस मिनट बाद उसको धो लीजिए। दही और टमाटर, दही आपको आधा चम्मच लेना है और टमाटर को आपको कद्दूकस करके उसका पल्प निकाल लेना है। पल्प यानी कितना होना चाहिए, एक चम्मच जितना। उसको अच्छे से मैश कर लेना है। उसके बाद आप उसमें जवार का आटा, आधा चम्मच जितना जवार का आटा मिक्स करिए और उसको पूरे चेहरे पर अच्छे से अप्लाई कर दीजिए। पाँच से दस मिनट जब वो सूख जाए, अगर थोड़ा आपको ऐसा लग रहा है टाइम जाएगा, दस से पंद्रह मिनट रखिए। जब वो सूख जाए अच्छे से तो आपको क्या करना है, जरा सा ऑलिव ऑयल या फिर ये अपना बादाम रोगन, कोई भी एक तेल लेके हल्का सा हाथों पर इस तरह से लगाइए और पूरे फेस पे हल्का हल्का मसाज करिए और उसके बाद गुनगुने पानी से धो लीजिए। आप यकीन नहीं मानेंगे, ये नुस्खा इतना बेहतरीन है कि अगर आपको कभी भी पार्टी में जाना है तो आपकी चेहरा एकदम बिना मेकअप के एकदम रंगत निखार देगा। आप आजमा के देखिए, ये मेरा बहुत ही फेवरेट नुस्खा है। दही और मुल्तानी मिट्टी, आपको करना क्या है, आधा चम्मच दही लेना है और आधा चम्मच जितना ही मुल्तानी पाउडर लेना है। उसको अच्छे से मिक्स करिए और उसके बाद उसको पूरे चेहरे पर और जहाँ भी आप लगाना चाहें अच्छे से लगा लीजिए। उसके बाद सूखने के सात से आठ मिनट बाद उसको धो दीजिए। तो यह भी एक बहुत अच्छा प्रयोग है, खासकर जिनको पिंपल्स निकलता है ना, मुल्तानी मिट्टी तो उनके लिए समझ लीजिए वरदान ही है। अगर आप चाहें तो इसमें थोड़ी हल्दी भी मिला सकते हैं तो भी आपकी स्किन ग्लोइंग भी करेगी। ये तो थी चेहरे की बात है। अब हम बात करते हैं बालों की कि बालों के लिए हम लोग दही का कैसे कैसे यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले दही को जब कभी भी आप बाल में लगा रहे हो तो हमेशा ध्यान रखिए उसको अच्छे से छान लीजिए या फिर उसे मिक्सी में फेंट लीजिए, क्योंकि दही के जो लम्स रहेंगे वो बालों में अगर फंस जाएंगे तो धोने के बावजूद भी वो सर में लगे रहेंगे कहीं कहीं पर। तो हमेशा ध्यान रखिए दही को अच्छे से फेंट लीजिए या छान लीजिए या मिक्सी में अच्छे से पीस लीजिए, या फिर अगर बेहतर रहेगा आप उसका छाछ बनाकर अगर उसे बालों में लगाएंगे तो वो भी बेहतरीन उपाय है।
बाजार में बहुत सारे रेडी जो है हेयर फ़ूड पैक मिलते हैं जो बालों में मास्क लगाते हैं। उसको अगर कभी भी आप बालों में लगा रहे हो तो दो चम्मच जो है फ़ूड पैक लीजिएगा और साथ ही साथ उसमें दो चम्मच दही मिक्स करिएगा और उसको अंदर अच्छे से स्काल्प में लगाइएगा और कम से कम आधे से एक घंटा के लिए छोड़ दीजिए, उसके बाद उसको धोइएगा तो आपके जो हेयर हैं वो बहुत शाइन करेंगे। दही और एलोवेरा जेल, आपको आधा कटोरी जितना दही लेना है और आधा कटोरी जितना ही आपको एलोवेरा जेल लेना है। इसको अच्छे से फेंटिए, मिक्स कर लीजिए या फिर आप इसे मिक्सी में भी घुमा सकते हैं। उसको भी बालों में आप अच्छे से ऊपर यहाँ से लेके रूट से लेके जहाँ तक जितनी आपकी लेंथ है लगा दीजिए अच्छे से और कम से कम उसे आधा एक घंटा बालों में रहने दीजिए, उसके बाद इसे धो लीजिए। तो उससे भी आपके हेयर शाइन होंगे, लंबे होंगे, घने होंगे और साथ ही साथ अगर आपके बालों में डेंड्रफ है तो वो भी रिमूव हो जाएगी। दही और अंडा, अगर आप अंडा खाते हैं या नहीं खाते हैं, अगर आपने कभी अंडा बालों में लगाया तो आपको पता ही होगा कि वो कितना लाजवाब है बालों के लिए। और अगर उसमें दही मिल जाए तो बस सोने पे सोना। अंडे का जो सफ़ेद भाग रहता है उसको आपको निकाल लेना है, येलो पार्ट अलग कर देना है, वाइट पार्ट अलग। वाइट पार्ट को अच्छे से फेंटिए, उसमें एक से दो चम्मच दही मिलाइए और उसको अच्छे से बालों में लगा लीजिए। आधे घंटे बाद उसको हल्के गुनगुने पानी से, इसे ठंडे पानी से मत धोना, गुनगुने पानी से इसलिए बता रही हूँ क्योंकि जो है ये चिपक जाता है, सूख जाता है। गुनगुने पानी से धोइए तो आप देखेंगे आपके बाल कितने रेशमी हो गए हैं, चमकदार हो गए हैं, बहुत ही सुंदर दिखेंगे। दही और कड़ी पत्ता, आठ से दस कड़ी पत्ता को आप पीस लीजिए। अच्छे से पीसने के बाद दो से तीन चम्मच दही लीजिए और उसके अंदर वो पेस्ट जो है कड़ी पत्ते का उसे मिला लीजिए, उसे भी आप अच्छे से बालों में लगा लीजिए। इससे जहां आपके बालों की डैंड्रफ दूर होगी, वहीं जो आपके बाल टूटते होंगे, दो में होंगे, वो शिकायत भी दूर हो जाएगी। साथ ही साथ आपकी बालों की ग्रोथ भी जल्दी चालू हो जाएगी। दही का एक और भी बेनिफिट है, अगर आपके पास समय है एवरी संडे या फिर महीने में एक बार या दो बार आप दही को अच्छे से एक से डेढ़ कटोरी जितना दही लीजिए और उसे अच्छे से फेंट लीजिए। और जैसे कि आप पूरी बॉडी पर साबुन लगाते हैं, साबुन ना लगाने की बजाय आप उसे दही को लगाइए और उसे पाँच से सात मिनट तक बॉडी पर ऐसे ही रहने दीजिए और हल्के गुनगुने पानी से स्नान कर लीजिए। उसके दो फायदे हैं, एक तो आपकी स्किन जो है ग्लो करेगी और दूसरा जो है आपको जो ड्राइनेस रहेगी स्किन में वो निकल जाएगी और स्किन शाइन बहुत करेगी। जब मैं छोटी थी तो मैं बहुत बार करती थी, बड़े होने पे मुझे अभी इतना टाइम नहीं मिलता, लेकिन फिर भी मैं ट्राई करती हूँ महीने में या दो महीने में एक बार मैं ऐसा जरूर करती हूँ, अपने आप को टाइम जरूर देती हूँ। दही और मेथी, आपको एक बड़ा टेबल स्पून यानी एक करछे जितना आपको मेथी रात को एक गिलास पानी में भिगो के रख देना है। सुबह उसका पानी निकाल कर मेथी को पीस लीजिए, एकदम माहीन पीसना है, बारीक पीस, और उसमें दो बड़ा चम्मच दही मिलाना है, साथ में उसमें बादाम रोगन तेल।
आपको एक चम्मच इतना मिलाना है। उसको पेस्ट को अच्छे से मैश करके आपको बालों के अंदर लगा देना है। एक से डेढ़ घंटे के लिए बालों में रहने दीजिए और उसके बाद आप बालों को धो दीजिए। आप देखेंगे आपके बाल बहुत ही शानदार चमकदार हो जाएंगे, आपकी डेंड्रफ चली जाएगी, साथ ही साथ आपकी बालों की ग्रोथ भी जल्दी होने लगेगी। आशा करती हूँ मैंने आज जो भी आपको टिप्स बताए हैं स्किन केयर, हेयर केयर, वो सभी टिप्स आप लोग आजमाएंगे और आपको अगर उनसे बेनिफिट होगा तो मेरे साथ शेयर जरूर करिएगा। मुझे बताइएगा आपको मेरे टिप्स कैसे लगे, आपको अगर उन्हें आजमाया तो उनका रिजल्ट आपको कैसे मिला, मेरे साथ जरूर शेयर करिएगा। तो love you all and bye, कल मिलते हैं। Thank you so much.